आगे बढ़ू और देखू कि सर्प गंधा इजे और सध्य पौधा है इकर खेती कैसे करेख है सर्प गंधा गरम और नम जलवायू ले बेस रहेल बलूई जलोड मिट्टी से लेकर के लेटराइट दोमट माटी इकर ले बढ़ियां है बढ़ियां पानी निसकेया वला भूई रहेक चाही और माटी कर पी एच मान 4-6 कर मधे रहले बेस है इकर उन्नत प्रभेद है RS1 बिहिन कर दर 5-6 किलोग्राम बिहिन लगाएक कर बेरा माई कर मधे दवाई करल बिहिन कर 6-7 सेंटीमीटर कर दूरी और 1-2 सेंटीमीटर कर गढ़ा में बुनिक चाही लगाएक कर दूरी दर से दर और पोधा से पोधा कर दूरी 40-50 सेंटीमीटर रहले बेस रही माईंद और उर्वरक रोपे कर अगे 20 किलोग्राम नेतरजन 40 किलोग्राम स्फूर और 40 किलोग्राम पोटास प्रती हेक्टर में खुराक कर रुप में देख चाही फसिल बाढ़क कर आवधी कर मधे 20 किलोग्राम नेत्रिजन प्रती हेक्टर कर प्रयोग दू धाउं 25 से 30 दिनक अंतराल में केर देख चाहे पटायक ले जाड कला में 21 से 5 धाउं पटाले बेस रहे अब तोड़क और कोड़क कैसन है जाड में पौधा रोपे कर 18 महिना बादे माइंद के देदवें और जैर के बेस से धोए के 12 से 15 सेंटिमीटर कर टुकरा में काइट के सुखाय के भंडारित केर लेवें उगल फसिल में 12 कुईंटल प्रती हेक्टर सुखल डाटी कटिंग या की जैर कटिंग से जैर बेटाय जैल जेकर उपयोग हमरे मन बेमारी में करील अब इकर उपयोग कौन-कौन बेमारी में होयल सके जानू इकर बेमारी निद्रा दायक और रक्त दाब कमकरेक में दस्त में पेट बथा में रोग भ्रहम में और केंद्रिय तंत्री का तंत्र कर उत्तेजक में जदी साप कर जहर के उत्रायक हो और मानसिक बेमारी में इकर उपचार बढ़िया सोयल गर्भाशय कर संकुचन बढ़ायक और नौजात सिसु के बाहरे निसकैक में इदवाई कर परयोग करल जैल